तो आज हम डिस्कस करेंगे एक और प्रॉब्लम जो कि GFG का है problem of the day filling the bucket. हमारे पास एक बकेट है जिसकी कैपेसिटी क्या है? एन लीटर्स। हमें उसे फिल करना है बाय यूजिंग बॉटल्स जिसकी कैपेसिटी क्या है? एक लीटर एंड टू लीटर। ठीक है, तो कितने तरीक़ों से हम उसे फिल कर सकते हैं वो हमें आउटपुट में देना है। तो इसके एग्जांपल्स देखते हैं। जैसे एन इक्वल टू थ्री है, यानी तीन लीटर का हमारे पास एक बकेट है, इसे फिल करना है। ठीक है, हमारे पास चॉइस क्या है, या तो मैं एक लीटर वाला बॉटल यूज़ करूँगा या दो लीटर वाला। तो देखो कैसे कैसे इसे फिल कर सकते हैं कि मैंने कहा कि तीनों बॉटल वन वाले ले लो तो थ्री लीटर हो जाएगा, तो इससे भी फिल हो जाएगा। एक तरीका ये हो गया, पहला टू ले लो फिर दूसरा वन ले लो, देखो इससे भी थ्री हो जाएगा। फिर मैंने कहा पहला पहले जो है एक वन लीटर वाला ले लो फिर टू लीटर वाला, तो ये एक तरीका हो गया। और कोई तरीका एग्जिस्ट करता है नहीं, तो देखो तीन आ जाएगा इस केस का आंसर। ठीक है, एन इक्वल टू जैसे फोर होता है और चॉइस तो अभी भी वन और टू ही यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने कहा पहले वन से बना सकता हूँ क्या, चारों वन ले लिया, हाँ भैया बना सकते। फिर क्या कर सकते हैं कि वन लिया पहला, दूसरा वन और फिर टू ले लिया। और क्या कर सकते हैं, पहला वन दूसरा टू फिर वन ले लिया, या पहला टू वन एंड वन। तो कितने तरीके आ गए, एक दो तीन चार, ये चार। तो यही हमें आउटपुट में देना है कि कितने वेज हम इसे लेंगे सॉल्व करने के लिए। ठीक है, तो देखो हर पॉइंट पे हम क्या चेक करें, देखो ये सिंपल इसमें हम कर क्या रहे हैं, हमारे पास एन इक्वल टू मान लो सपोज फोर है, तो फोर पे मैं क्या करूँगा, एक वन से सोचूंगा कि वन के लिए बना के देखूँ, टू के लिए देखूँ, और फिर जो इनके कॉम्बिनेशन से बनेंगे। ठीक है, तो देखो इसका Recursion ट्री बनाता हूँ, सिंपल Recursion का प्रॉब्लम है, अगर ध्यान से इसे देखो, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है हर स्टेप पे हम दो चीज़ें चेक करेंगे, क्या वन से पॉसिबल है, टू से पॉसिबल है, वन से पॉसिबल है, टू से पॉसिबल है, इन दोनों का जो आंसर आएगा उनका सम हमारा एक्चुअल आंसर होगा। ठीक है, तो देखो इसका ट्री बना के दिखाता हूँ। ठीक है, तो इनिशियली हमारे पास एन इक्वल टू मान के चलो थ्री है, थ्री, हम देखो टू यूज़ कर सकते हैं वन, तो इसके लिए दो कॉल जाएगी। एक मैंने कहा कि मैंने वन यूज़ कर लिया पहले, तो अगर मैं वन यूज़ कर लूँगा तो अब मुझे कितना बनाना होगा, देखो थ्री माइनस वन यानी टू बनाना होगा। ठीक है भैया, अच्छा दूसरी कॉल क्या आ जाएगी कि मैं टू यूज़ कर लूँ, टू यूज़ कर लूँगा तो क्या बनाना होगा मुझे वन। ठीक है भैया, फिर इस टू पे आए, इस टू को बनाने के लिए भी मैं क्या क्या यूज़ कर सकता हूँ, या तो मैं वन यूज़ करूँगा या मैं टू यूज़ करूँगा। अगर मैं वन यूज़ करता हूँ तो मुझे एक लीटर और भरना होगा, समझ रहे हो। अगर मैं टू यूज़ करता हूँ तो ये जीरो लीटर हो गया।
ठीक है। फिर इस वन पे आया, इसके लिए भी दो चॉइस होगी। इसके आगे मैं वन का यूज़ करूँ या टू का यूज़ करूँ। ठीक है, अगर मैं वन का यूज़ करता हूँ तो एक लीटर था और एक मैंने यूज़ कर लिया तो ज़ीरो हो गया, ठीक है। ज़ीरो पे रुक जाएँगे या फिर लेस देन, क्योंकि देखो मैक्सिमम है कितने तक, तीन लीटर का है तो मैंने अगर तीनों वन यूज़ कर लिए तो ज़ीरो लीटर और भरने, ज़ीरो लीटर को भरने के कितने तरीके होते हैं, एक तरीके, तो ये इसलिए रुक गया। और इससे कम में जाएँगे। अब देखो मुझे एक लीटर भरना है और मैंने यूज़ कितना किया है, दो लीटर का बॉटल, तो एक लीटर ओवरफ्लो हो जाएगा, यानी माइनस में चला गया, माइनस वन, ये रुक गया। तो ये ध्यान से देखना है, इसके बाद क्या करना है, अब रिटर्न क्या करना है वो ध्यान से समझना है। तो जीरो हो गया, जीरो के केस में एक आंसर पॉसिबल हो गया, यानी हमें यहाँ से वन रिटर्न करेंगे, ठीक है। और यहाँ से क्या रिटर्न होगा फिर, यहाँ से ना जीरो रिटर्न होगा, क्यों, क्योंकि माइनस वन यानी हम पॉसिबल ही नहीं बना बना नहीं सकते। इस कॉम्बिनेशन से क्या होगा, क्या होगा, देखो पहले हमने वन यूज़ किया, फिर वन यूज़ किया और फिर मैंने टू यूज़ कर लिया, तो वन यूज़ किया, वन किया, टू, तो ये तो फोर हो गया भैया, यानी ये गलत तरीका है। इसलिए अगर नेगेटिव आ रहा है तो उस केस में ज़ीरो आंसर दे। आई होप कि क्लियर होगा। तो इसको ज़रा हटाओ, तो यहाँ से इस राइट पार्ट ने कितना दिया, ज़ीरो। अब इस वन को जनरेट करने के कितने तरीके देखो, यहाँ से वन आया, यहाँ से ज़ीरो, तो ओवरऑल क्या आ जाएगा, ऊपर चला जाएगा वन, दोनों का एडिशन। और ऐसे भी सोचो कि अगर एन इक्वल टू वन होता उसके लिए क्या आंसर आता, सिर्फ वन, एक ही केस होता ना वन बनाने के लिए, ठीक है। तो यही बेस केस सब ध्यान रखना है। अब यहाँ देखो, यहाँ से ज़ीरो आया तो ये रिटर्न क्या करेगा, ज़ीरो आते ही रिटर्न क्या करता है कि एक तरीका मिल चुका है वन, तो इसके लेफ्ट से वन आ रहा है, राइट से वन आ रहा है, तो ओवरऑल ऊपर क्या चला जाएगा बताओ, टू चला जाएगा, ठीक है। अब इस राइट पार्ट को हम कंप्लीट करते हैं। राइट पार्ट इस वन के लिए भी दो चॉइस जाएगी, एक वन के लिए जाएगी और एक टू के लिए जाएगी। अच्छा, मैं one N equal to one है, ये वन नोड है ना ये, अगर वन यूज़ कर लेता हूँ तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है भैया। और एन इक्वल टू वन है और टू यूज़ करना चाहता हूँ तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या कहा था कि जब ज़ीरो होगा तो रिटर्न करेंगे कि एक मिल गया आंसर, और वन होगा तो नेगेटिव होगा तो ज़ीरो रिटर्न करें। तो यहाँ से वन आया, यहाँ से ज़ीरो, तो ओवरऑल ऊपर क्या चला जाएगा बताओ, वन, समझ गए। तो इसका देखा तो लेफ्ट से क्या आ रहा है टू, राइट से आ रहा है वन, तो ये क्या रिटर्न करेगा इन दोनों का सम यानी थ्री। तो देखो तीन के लिए आंसर क्या आना चाहिए, तीन, तो तीन के लिए देखो तीन आंसर, ठीक है। तो ये इसका ट्री था, बस इसी के बेस पे हम हम coding करेंगे इसका।
ठीक है तो हम क्या करेंगे? रिटर्न एक सॉल्व नाम का फ़ंक्शन बनाएँगे, उसमें क्या पैरामीटर, एक एन ही तो चाहिए। देखो हर स्टेप पे हम क्या कर रहे हैं, एन को अपडेट कर रहे हैं। पहले थ्री था, फिर टू बना, एक कम हो के लिए, ठीक है तो एन चाहिए बस। इंटीजर सॉल्व बेस केस लिखते हैं बेस केस कि अगर हमारा एन जो है ज़ीरो हो जाए तो जब ज़ीरो हो जाता है तो हम कहते हैं क्या कि एक आंसर मिल गया, यानी रिटर्न वन। दूसरा बेस केस क्या था कि अगर एन की वैल्यू लेस देन ज़ीरो आ जाए तो रिटर्न ज़ीरो, कोई आंसर नहीं मिले। नहीं तो हम देखो दो कॉल मार रहे थे, देखो हर हर पॉइंट पे हम क्या कर रहे हैं, थ्री के लिए भी या तो मैं वन लूँगा या टू लूँगा, कोई एक लूँगा। तो अगर मैं वन लेता हूँ, टेक वन, तो वन लूँगा तो मेरे पास बची हुई रिकर्सिव कॉल क्या होगी? अच्छा दो वेरिएबल ले लेते हैं जिसमें मैं स्टोर कराऊँगा ना, integer answer one. Answer one क्या बताएगा, वन लेने से कितना आंसर आ रहा है, एक आंसर टू, टू वाले से कितना, तो वन टेक करने के answer one plus equal solve. अब देखो जब मैं वन का कॉइन यूज कर लूँगा तो एन कितने से कम हो जाएगा, वन से, तो एन माइनस, अरे क्या आ गया, सॉरी, तो एन क्या आ जाएगा, एन माइनस वन। ठीक है, अगर मैं टू का ले लूँगा, टेक टू, तो आंसर टू को अपडेट कर दूंगा, सॉल्व। टू का कॉइन यूज करते ही एन कितने से कम हो जाएगा, टू से, तो ये हो गया हमारा टोटल वे क्या हो जाएगा, रिटर्न क्या करूँ, देखो जो आंसर वन से बना है और ये टू से बना है, इन दोनों का सम रिटर्न करने, यही कर रहे हैं। देखो लेफ्ट से क्या आया था इस केस में वन, राइट से क्या आया जीरो, तो इन दोनों का ओवरऑल क्या आ जाएगा वन प्लस जीरो, जो कि ऊपर जाएगा, तो यही रिटर्न कर दो, return answer one plus answer two. तो ये इसका कोड हो गया, रन करो। ठीक है, चल गया, सबमिट करते हैं।
ठीक है टी एल ई आ गया तो ये एक्सपेक्टेड था। देखो मोस्टली रिकर्सिव सॉल्यूशन में टी एल ई आता है तो उससे डरने का नहीं, ये तो अच्छी बात है, यानी आपने Recursion सही से लिखा है। अब क्यों टी एल ई आता है वो देखते हैं कोड में। देखो यहाँ पे डीपी लगेगा, यानी डीपी कैसे लगेगा मुझे कैसे पता लगा, ध्यान से देखोगे तो मैं कलर चेंज करके बताता हूँ। देखो डीपी कब लगते हैं, जब हमारे पास दो चीज़ें कंडीशन हो या ओवरलैपिंग सब प्रॉब्लम हो, यानी एक प्रॉब्लम को मैं बार बार कैलकुलेट कर रहा हूँ। जैसे देखो एक बारी एन की वैल्यू यहाँ पे वन हुआ होगा, तो मैंने क्या कहा था, एन इक्वल टू वन हुआ तो मैंने यहाँ पे वन के लिए कैलकुलेशन की होगी। सिमिलरली देखो इस पोजीशन पे भी एन इक्वल टू वन हुआ तो मैंने दोबारा उसी चीज़ को कैलकुलेट किया, ठीक है। तो मैं एक डीपी वेक्टर बना दूँ कि अगर ये वन आता है तो वन के केस में आंसर क्या आया बताओ, यहाँ लेफ्ट से वन आया था और राइट से जीरो आया था। एक मिनट इसे मैं पूरा हटा देता हूँ। हाँ देखो ये वन था तो उसके लेफ्ट से आंसर आया वन, राइट से आया, तो यानी ओवरऑल क्या आ गया वन। तो मैंने कह दिया कि जब वन आएगा ना तो उसका आंसर क्या होगा वन, स्टोर करा लिया। तो जब ये कॉल मारेगा वन की तो ये मैं नीचे नहीं जाऊंगा, देखो नीचे जाके मैंने क्या किया, लेफ्ट निकाला फिर राइट निकाला फिर सम करूंगा, इससे अच्छा मैं डायरेक्ट रिटर्न कर दूंगा कि अगर ये एग्जिस्ट करता है। समझ गए कि डीपी ओवरलैपिंग कैसे हो रही है सब, तो बस इसलिए इसमें डीपी लगाना होगा। तो डीपी कैसे लगाते हैं, सबसे पहले हमें देखना होता है कितने वेरिएबल चेंजेस हो रहा है। देखो ये एक एन जो है एन माइनस वन हो गया, जो हम सॉल्व फंक्शन लिखते हैं उसमें चेक करते हैं। तो सॉल्व फंक्शन ये है, इसमें चेंजेस कितने वेरिएबल चेंज हो रहे हैं। देखो वेरिएबल भैया एक ही है, चेंज भी एक ही हो रहा है। वैसे देखो एन से क्या हो गया n minus one n minus two, जितने चेंज हो रहे हैं उतने उतने डी का डीपी वेक्टर होता है। जैसे एक वेरिएबल चेंज हो रहा है तो वन डी डीपी होगा। तो वन डी डीपी कैसे बनाते हैं, वेक्टर इंट डीपी कितने साइज का होगा, एन प्लस वन से। अब इनिशियली माइनस वन फिल कर दिया। दूसरा स्टेप, स्टेप वन होता है कि डीपी वेक्टर बनाओ और उसे क्या करो, पास कर दो फंक्शन में। डीपी यहाँ पास कर दिया और फंक्शन कहाँ पे है, यहाँ पे पास कर दिया। और कहाँ पे हमने फंक्शन को कॉल किया, यहाँ पे भी किया है, तो डीपी पास कर दिया, डीपी पास कर। तो ये पहला स्टेप है कि डीपी वेक्टर बनाओ और फंक्शन में पास करो। दूसरा क्या है कि चेक करा लो, जो अभी मैं कह रहा था ना कि इस वन का आंसर पहले से तो नहीं एग्जिस्ट है, वो कंडीशन चेक करें। If dp of n not equal to minus one, अगर माइनस वन नहीं है इसका मतलब क्या है कि वो आंसर पहले से ही पड़ा हुआ है, तो dp of n ये दे दिया। तो ये दूसरा स्टेप हो गया। तीसरा स्टेप क्या होता है, फाइनल स्टेप, इसे ना स्टोर कराओ फिर रिटर्न करो।
जो आंसर हमने डायरेक्ट रिटर्न करे थे उसे पहले स्टोर करा फिर रिटर्न किया। अब करो कंपाइल। और एक और चीज़ इसमें क्योंकि ten to the power eight के वो है तो मॉडलू भी लगा देते हैं, integer mod equal to one E eight, और यहाँ पे हम लगा देंगे क्योंकि देखो एडिशनल करेंगे ना तब ना इंटीजर फ्लो हो सकता है, ओवरफ्लो कर जाए, तो इसलिए लास्ट में यहाँ पे लगा दो एक मॉड। रन तो हो गया, आप सबमिट करते थे। तो ये कौन सा memoization, यानी इसे क्या बोलेंगे, top-down अप्रोच बोलते हैं। ठीक है, करेक्ट आ गया। तो ये तो फर्स्ट मेथड था कि इसमें memoization हमने करा। अब दूसरा डीपी करते हैं, वो क्या होता है, बॉटम। ये हमने क्या करा, अब Bottom-up डीपी देखते हैं, Bottom-up में कैसे इसे कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, तो Bottom-up के लिए हम सबसे पहले बेस केस को एनालाइज करते हैं, जो हमने किसमें लिखा, top-down में। top-down का बेस केस देखो और उससे अपने डीपी वेक्टर को इनिशियलाइज करो। देखो हमने कहा कि n इक्वल टू जीरो पे वन है, ठीक है, n लेस देन जब जीरो है तो उन सब के लिए जीरो है, तो यानी हम डीपी वेक्टर को अगर मैं जीरो से इनिशियलाइज कर दूँ तो काफ़ी फ़ायदा है। ठीक है, ठीक है। दूसरा बात, अगर n की वैल्यू जीरो है तो उस केस में आंसर वन होना चाहिए, यानी जब dp of n equal to one हो, यानी dp of one one हो तो sorry zero, dp of zero हो तो उस केस का आंसर वन दे दो। ठीक है, फिर उसके बाद हम एक फोर लूप चलाते हैं, फोर लूप। अब फोर लूप की रेंज क्या होती है, देखो जो इसमें हमने भेजा था, इसमें क्या भेजा था, एन भेजा था। सॉल्व वाले में देखो एन भेजा था ना, एन से हम कहाँ तक चेक करें, जीरो तक। top-down में हमने क्या किया, top-down में एन से जीरो तक चेक किया, तो बॉटम में हमेशा उल्टा करते हैं, यानी जीरो से लेकर के एन तक चेक करेंगे। तो फोर लूप क्या आएगा, जीरो से एन, तो इंटीजर आई इक्वल टू से I less than equal to N I plus plus. और फिर थर्ड स्टेप क्या होता है इसमें, इसको तो हटा दो, कि जो यहाँ पे हम सॉल्व रिकर्सिव फंक्शन में कर रहे थे वो यहाँ डीपी में करेंगे। सॉल्व क्या कर रहे थे, देखो एन माइनस वन और एन माइनस टू, तो यहाँ डीपी में करेंगे, यानी डीपी ऑफ आई।
आई क्या होगा, D P of I minus one plus D P of I minus two. समझ गए कि हम आंसर में ओवरऑल कर क्या कर क्या रहे हैं, जो एन माइनस वन से आंसर आया प्लस ये वाला आंसर, ये हमने यहाँ लगा दिया, ठीक है। अब देखो ये जीरो की नीड है, जीरो के लिए तो हमने पहले सॉल्व कर लिया कि जीरो पे ना वन है, तो हम क्या करेंगे इसे वन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये आई थिंक हो गया, इसको हटा दो अब। तो ये कौन सा होगा, Bottom-up solution. इसमें रिटर्न क्या करेंगे, रिटर्न जो हम उसमें पैरामीटर पास कर रहे थे, देखो पास क्या कर रहे थे एन, तो इसमें रिटर्न भी एन होगा, ठीक है, डी पी ऑफ एन, और मोड लगा दो इस पे भी, तो आई थिंक चलना चाहिए। सबमिट कर देते, टीएलई मार गया, देखते क्या गलती है। अच्छा यहाँ पे क्या है कि देखो मोस्टली मोड यहाँ लगाने की नहीं है, मोड कहाँ लगेगा बताता हूँ। यहाँ पे तो स्टोर करा है ना फाइनल, जहाँ पे एडिशनल होता है, देखो एडिशन में ज़्यादा चांस होते हैं कि वो इंटीजर के ओवरफ्लो कर जाए, क्यों, क्योंकि ये भी इंट होगा ये भी इंट होगा, अब दोनों मिलके हो सकता है कि इंटीजर के रेंज से बाहर चला जाए, तो मोड हमें वहाँ ना लगा करके यहाँ लगाना चाहिए। अब करो भाई सबमिट, करेक्ट आ गया, तो ठीक है। तो ये दूसरा अप्रोच हो गया Bottom-up. Top-down में क्या कर रहे थे, top-down, अब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बात करें, टाइम top-down में तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो ऑर्डर ऑफ एन ही आ रहा था। स्पेस हम क्या कर रहे थे, ऑर्डर ऑफ एन स्पेस ले रहे थे एक रिकर्सिव कॉल के लिए, तो Recursion में हम ये कॉल कर रहे थे ना इसे, प्लस एक डीपी वेक्टर हमने बनाया तो ऑर्डर ऑफ टू एन लग रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गया top-down में। Bottom-up में हमने क्या किया, देखो बॉटम में सिर्फ और सिर्फ एक ये वेक्टर बनाया हमने ऑर्डर ऑफ एन साइज का। उसके अलावा देखो क्या रिकर्सिव कॉल मार रहे, नहीं, सिंपल एक फॉर लूप से इटरेट कर रहे, तो यानी इसकी स्पेस ज़्यादा बढ़िया है, समझ रहे हो, ठीक है। तो एक और होता है इसका मेथड, सबसे फास्ट मेथड वो बताता हूँ, वो कैसे पता लगेगा। देखो ये वो मतलब space optimization कहते हैं उसे, वो उस कंडीशन में लगता है जब हमारे पास तीन, देखो ये क्या है, आई जो है अपने दो वैल्यू पे डिपेंड करता है, एक आई माइनस वन एक आई माइनस टू, यानी अगर ये दो वैल्यू हमें पता है तो ये कैलकुलेट किया जा सकता है, समझ रहे हो, ठीक है। तो उसे देखते हैं कि देखो कैसे उसे सोच सकते हो, वो सबसे फास्ट मेथड होगा। देखो कैसे, इसको हटाओ, अगर ये Recursion वगैरह नहीं आता ना तो वो नॉर्मल अप्रोच है ये।
क्योंकि हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये वाला लाइन उठाऊं कि जो हमारा डीपी है आईएथ वाला, वो अपने दो पीछे वाले वैल्यू से डिपेंड करता है। तो इसको बात में ध्यान रखते हुए हम क्या कुछ सोच सकते हैं, देखो ध्यान से, अगर एन की वैल्यू वन होगा यानी एक, और ये हमारे पास टू और वन, यानी एक लीटर का फिल करना है, तो उसके लिए कितने चॉइस होंगे बताओ? सिर्फ और सिर्फ एक, सिर्फ वन यूज़ कर लूँगा, ठीक है। अच्छा एन इक्वल टू अगर टू है उसके लिए कितने होंगे भैया? या तो वन वन यूज़ कर लो आप, या फिर सिर्फ टू लो, यानी दो तरीकों से। बस ये दो चीज़ें हमें चाहिए था। उसके बाद ये क्वेश्चन हो जाएगा। कैसे हो जाएगा देखो, ये वन है और ये टू है। मैंने कहा दो पॉइंटर ले लो, इसको मैं बोल दूंगा प्रीवियस वन, इसको क्या बोल दूंगा प्रीवियस टू, और ये नेक्स्ट होगा जो हमें निकालना है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो होगा इज नथिंग बट जो इन दोनों का पहले सम आया यानी थ्री, ठीक है, और फिर थ्री आ गया, और प्रीवियस वन को कहाँ कर दूंगा, आगे शिफ्ट कर दूंगा, और इसको आगे शिफ्ट कर दूंगा। कहना क्या चाहता हूँ देखो ध्यान से, यानी प्रीवियस टू अब कहाँ आ जाएगा, प्रीवियस टू हो जाएगा ये प्रीवियस टू, और ये हो जाएगा प्रीवियस वन। देखो थ्री के लिए आंसर क्या होता है, थ्री ही आएगा। अब लेट सपोज मुझे फोर के लिए निकालना है, तो फोर के लिए क्या आएगा, ये वाला जो यहाँ पे आंसर आएगा। तो देखो मैंने क्या कहा, नेक्स्ट क्या होगा, previous one plus previous two यानी फाइव, यानी फोर के केस में आंसर क्या आएगा, फाइव। समझ रहे हो? एक बार फिर से देखो, नहीं समझ आया तो इस बार तीन ले लेते हैं, मान लो, मान के चलो मैं तीन ले लेता हूँ, पहले तीन, पहले तीन का आंसर क्या आएगा सोचो। इसको हटाओ यहाँ से, अगर एन इक्वल टू वन है तो उसको कितने तरीकों से कर सकता हूँ, सिर्फ और सिर्फ एक तरीके से। करने का मतलब क्या है, फिल करना, मतलब टू वन है ना बकेट। अच्छा एन इक्वल टू टू है तो टू को कितने तरीके से कर सकता हूँ भैया, एक तो वन वन हो गया, एक हो गया सिर्फ टू, तो यानी दो तरीके से। अच्छा एन इक्वल टू थ्री को कितने से कर सकते हो, तीनों वन ले लो, पहला टू फिर वन फिर वन फिर टू, ये तीन तरीके से कर सकते हो, इसके अलावा कोई नहीं करेगा, ठीक है। तो ये थ्री हो गया, बस इन तीनों का यूज़ करूंगा मैं। कैसे देखो, मैंने कहा दो पॉइंटर ले लो, एक ये ले लो, इसको बोल दो प्रीवियस वन प्री वन, और ये दूसरा पॉइंटर होगा प्रीवियस टू प्रीवियस टू, ठीक है। अब एन इक्वल टू फोर के लिए हमें निकालना है, तो हमने कहा यहाँ से फोर लूप चलाऊंगा यहाँ से, ठीक है। कितनी बार चलाएंगे भैया वो देखते हैं कितनी बार करना है।
पहले हमें देखो ये मान लो करंट वैल्यू नहीं पता थ्री, तो सिंपली हम क्या करेंगे, करंट वैल्यू जो होगा current equal to P one plus P two, ये आ जाएगा। तो P one plus P two देखो क्या है, पी वन वन है और ये टू है, तो यानी थ्री आ जाएगा। और फिर क्या करना चाहिए बताओ, पहला ऑपरेशन पी वन को हमें देखो एक एक शिफ्ट करना होगा आगे, क्योंकि आई की वैल्यू जो क्या था पीछे की दो वैल्यू से, तो अब नया वैल्यू ये आया तो इसके दो पीछे क्या होंगे ये दोनों, समझ रहे हो। तो ये हटाओ, ओके ओके, तो ये हो गया थ्री। तो मैंने कहा यहाँ पे आप पी टू को आना होगा, पी टू यहाँ आ जाएगा और पी वन की पोजीशन पीछे आ जाएगी इसके, पी वन आ जाएगा यहाँ पे, पी वन, ठीक है। अब आई की वैल्यू यहाँ शिफ्ट हो गया, तो अब नेक्स्ट क्या आएगा, P one plus P two से फाइव आ जाएगा, ठीक है, फाइव आ गया, तो पी टू यहाँ आ जाएगा और पी वन यहाँ आ जाएगा और ये पी वन यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। हम जैसे ही इस पोजीशन पे आएंगे तो एन इक्वल टू फोर वाला प्रिंट कर देंगे। तो इसका कोड भी देखते हैं अब। तो हमने एक चीज़ नोटिस क्या करा कि अगर देखो पहले तीन एलिमेंट है तो उनके लिए जो एन है वही आंसर आ रहा है, वन के लिए वन, टू के लिए टू, थ्री के लिए। तो इफ एन जो है लेस देन इक्वल टू है थ्री के, तो रिटर्न कर दो एन। नहीं तो हम क्या कर रहे थे, एक इंटीजर ले रहे थे प्रीवियस वन, प्रीवियस वन की वैल्यू वन, एक इंटीजर ले रहे थे प्रीवियस टू, उसकी वैल्यू है टू, एक फॉर लूप चला रहे इंटीजर, कहाँ से कहाँ तक चलाएंगे, ठीक है। तो एन इक्वल टू फोर के लिए हमने कहा यहाँ से स्टार्ट करेंगे पहला, फिर दूसरा यहाँ, फिर हमारा आउटपुट आ जाएगा क्योंकि इन दोनों के सम से आएगा। तो ये एन इक्वल टू देखो वन से स्टार्ट करेंगे टू, तो देखो चार के लिए हम कितनी बार चल रहे हैं, दो बार, यानी एन माइनस टू तक चलाना है वन से। तो आई इक्वल टू वन से I less than equal to N minus two I plus plus. फिर क्या करते थे, एक करंट लेते थे, करंट करंट निकालते थे। करंट क्या आता था, previous one plus previous two, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करते थे, अब ध्यान से देखना, मेरे पास वन है, फिर टू है, थ्री है एंड फाइव है, फोर सॉरी थ्री इतना है।
ये प्रीवियस वन है और ये प्रीवियस टू है। मैंने करंट को अपडेट कर दिया इन दोनों के सम से, थ्री से। अब पहले क्या करना चाहिए बताओ, प्रीवियस टू को मैं आगे ले जाऊँ या इसको पहले आगे लाऊं? भैया पहले इसको आगे ले जाओ, क्यों? क्योंकि प्रीवियस टू को अगर मैं आगे ले जाता हूँ तो ये टू का डेटा लॉस्ट हो जाएगा, समझ रहे हो? यानी पहले प्रीवियस वन में प्रीवियस टू डाल दो, फिर प्रीवियस टू को चेंज करो। आई होप कि क्लियर होगा। इसे ध्यान से एक बार ड्राई रन करना। प्रीवियस करंट कर दो, ठीक है, तो ये हो गया। अब देखो यहाँ पे फिर से एक प्लस ऑपरेशन आया तो मॉडल लगा दो, मॉडल। अच्छा इसमें रिटर्न क्या करें, रिटर्न ध्यान से देखना, यहाँ पे थ्री आया, फिर प्रीवियस टू यहाँ आ गया, प्रीवियस टू कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा प्रीवियस टू और ये हो जाएगा प्रीवियस वन। फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, इन दोनों का सम आगे अपडेट होगा, यानी फाइव यहाँ, और प्रीवियस टू यहाँ आ जाएगा और ये प्रीवियस वन यहाँ से हट के यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या है, फाइव, फोर के लिए एन इक्वल टू फोर के लिए फाइव है, तो ये किस डेटा में स्टोर है, दैट इज प्रीवियस टू, तो प्रीवियस टू आंसर दे देंगे। मोड डिफाइन है, चल गया, सबमिट करो, ठीक है। तो ये सबसे एफिशिएंट है। देखो इसका टाइम देखोगे ना, 0.08 सेकेंड, बहुत ही फास्ट है। इसको ना एक बार ध्यान से सोचना, सिंपल दो पॉइंटर की हेल्प से हम कर सकते हैं। जैसे हमने फिबोनाची सीरीज करा होगा ना, सेम वैसा ही क्वेश्चन है। उसमें भी पहले दो वैल्यू पता होता था, उसके बाद आगे के हम निकाल लेते थे। तो मैंने इसमें तीनों डिस्कस कर दिया। पहला हमने चारों करा, इनफैक्ट पहले हमने Recursion करा जो कि टीएलई दे रहा था, क्योंकि हम उसमें बार बार एक ही प्रॉब्लम को कैलकुलेट कर रहे थे। फिर हमने डीपी का यूज़ किया, डीपी में भी पहले हमने top-down करा। अब top-down में स्पेस ज़्यादा लग रहा था, इसलिए हमने उसको स्पेस को कम करने के लिए Bottom-up करा। अब Bottom-up में फिर भी थोड़ा स्पेस तो और लग रहा था, तो उस स्पेस को और फर्दर कम करने के लिए देखो इसका यूज़ किया। देखो इसमें हमने ओ वन में सॉल्व कर दिया है, समझ रहे हो।
हमारे से एक्सपेक्टेड क्या है, ऑर्डर ऑफ एन में आप सॉल्व कर सकते हो, वो डीपी की हेल्प से होगा। देखो ये हमने क्या करा, दो पॉइंटर की हेल्प से ऑर्डर ऑफ वन में सॉल्यूशन दिया है। यहाँ पे जो कुछ भी हम एक्स्ट्रा स्पेस नहीं ले रहे, समझ गए। तो ये कौन सा, इसको बोलते हैं space optimization. डीपी के अगर डीपी पढ़ोगे तो उसमें लास्ट में ये भी बताया जाता है कि अगर कोई तीन चीज़ें डेटा जो है आपस में लिंक है, देखो जैसे इसमें तीन डेटा मुझे कैसे पता लगा कि करंट जो है पीछे के दो वैल्यू पे डिपेंड करता है, तभी ये लगा, नहीं तो हर केस में नहीं लगेगा ये, इसमें लग गया। तो ये सब बस ध्यान रखना होता है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बहुत एफर्ट लगता है, लाइक भी करना। Thank you.